अब लोग कहते हैं सर प्रोफेशनल ट्रेडर क्या होता है, कौन है ऐसा इंसान जो प्रोफेशनल ट्रेडर कहलाता है, ये कौन है? गाइस ये वो इंसान है जो सुबह 9 बजे से लेके तीन बज के तीस मिनट तक, जब तक मार्केट बंद होती तब तक तो मार्केट में बैठा होता ही है, उसके बाद में post market study, post market analysis भी करता है। मतलब उसका प्रोफेशन ही है। जैसे लोगों का प्रोफेशन डॉक्टरी होता है, इंजीनियरिंग होता है, इसका प्रोफेशन stock market है। ये stock market ही जीता है, stock market खाता है, stock market पीता है, stock market सोता है, stock market में ही रहता है, stock market में नए नए स्टॉक्स ढूंढता रहता है, नया नया निवेश के लिए कोशिश करता रहता है, नई ट्रेडिंग की कोशिश करता रहता है। इसको सोर्स ऑफ इनकम सिर्फ stock market होती है और कुछ नहीं होता। तो अगर आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर हैं तो बहुत ही बढ़िया है। मैं एक प्रोफेशनल ट्रेडर हूँ, प्रोफेशनल इन्वेस्टर हूँ, मतलब मुझे stock market के अलावा कुछ नहीं आता, मैं यही करता हूँ। मेरी तरह बहुत से लोग हैं, बट बहुत सारे लोग जो नुकसान कर रहे हैं, जो पैसा गंवा रहे हैं, वो हैं जो अपनी जॉब के साथ में stock market कर रहे हैं। गाइज दो नाव में कभी भी आप सवार होकर अच्छे इन्वेस्टर, अच्छे ट्रेडर नहीं बन सकते। तो आपको एक चीज़ को अच्छा टाइम देना ही होगा, ना तो आप अपनी जॉब अच्छे से कर पाएंगे, ना आप stock market में अच्छे से निवेश या ट्रेडिंग कर पाएंगे। तो अगर आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनना चाहते हैं तो आपको प्रोफेशनल ट्रेडर का डिसिप्लिन लेके आना होगा, प्रोफेशनल ट्रेडर का सेटअप लेना होगा, प्रोफेशनल ट्रेडर की तरह बिहेव करना होगा, उसकी तरह सोचना होगा, उसकी तरह जगना होगा, उसी की तरह खाना पीना होगा और उसी की तरह सोचना होगा कि हम कब क्या करना है, कौन से नए स्टॉक्स ढूंढने हैं, कब नया मौका मिल जाए, कब उसमें निवेश में स्टार्टिंग करनी है। तो प्रोफेशनल ट्रेडर एक ऐसा इंसान है जो हमेशा stock market को अपना प्रोफेशन बनाता है, वो ट्रेडिंग हो चाहे इन्वेस्टमेंट हो। अब आप कहेंगे बना कैसे जाए stock market में एक प्रोफेशनल ट्रेडर कैसे बना जाए? जी हाँ, उसके लिए आपको दो चीजों की स्टडी करनी होगी। एक तो आपको फंडामेंटल एनालिसिस स्टडी करना होगा, एक आपको टेक्निकल एनालिसिस स्टडी करना होगा, साथ में उसके एक डिसिप्लिन को भी फॉलो करना होगा। इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना के दूंगा आपकी प्रोफेशनल ट्रेडर का सेटअप क्या होता है, उसका डिसिप्लिन क्या होता है। पर आप समझ लीजिए फंडामेंटल एनालिसिस, टेक्निकल एनालिसिस और उसका डिसिप्लिन, वो ही आपको मिलकर एक प्रोफेशनल ट्रेडर बना सकता है। तो क्या हम भी अपनी लाइफ में एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन सकते हैं? क्या हम stock market को एक करियर बना सकते हैं, फुल टाइम प्रोफेशन बना सकते हैं? जी हाँ गाइस, मैं पिछले 20 साल से stock market में हूँ। मैंने stock market को अपना प्रोफेशन बनाया क्योंकि मुझे यही आता है, इसी में जीता हूँ, इसी में सोता हूँ, इसी में खाता हूँ, इसी में पीता हूँ। खाली टाइम बैठा होता है, मूवीज नहीं देखता हूँ, खाली टाइम में मैं अपनी एनालिसिस करता हूँ। तो अगर आप प्रॉपर नॉलेज अगर आप ले लेते हैं, पूरा आपको सेटअप मिल जाता है, पूरा आपको डिसिप्लिन पता हो जाता है, तो मेरे हिसाब से आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन सकते हैं, stock market को अपना प्रोफेशन बना सकते हैं, मेन सोर्स ऑफ इनकम इसे बना सकते हैं। तो जो लोग जॉब नहीं छोड़ सकते, क्या वो लोग stock market को पैसिव इनकम बना सकते हैं? जी हाँ, बना सकते हैं। अगर आप पैसिव इनकम बनाना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से म्यूचुअल फंड्स की एसआईपी।
ये आपका एक पैसिव इनकम का सोर्स हो सकता है। बट अगर आपके पास टाइम है, आप किसी ऐसी फील्ड में काम करते हैं जहां आपकी नाइट जॉब है और थोड़ा टाइम आप स्टडी के लिए निकाल सकते हैं, दिन में आप, आपके पास थोड़ा सा टाइम है जहां आप काम किया जा सकता है, तो एक प्रॉपर नॉलेज के साथ में आप एक पैसिव इनकम की शुरुआत भी stock market में कर सकते हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, आरओआई होती क्या है? रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मतलब बेसिकली हमने कितना पैसा लगाया, कितने टाइम के लिए लगाया, वो पैसा ग्रो करके हमारा 100 से ऊपर बना या 100 से नीचे बना। अगर 102 रुपए हो गया हमारा एक साल में तो हमने 2% की आरओआई जनरेट किया। अगर वो पैसा 100 रुपए से बढ़ के 110 हो गया तो 10 रुपए हमारी 10% आरओआई कहलाएगी। तो ROI is nothing just the returns on the investments in due course of time. What is CAGR? Compounded annual growth rate. आपने 100 रुपीज का इन्वेस्टमेंट किया, अगले साल बढ़ के मान लीजिए वो एक सौ दस रुपये, दस परसेंट की एवरेज ग्रोथ से वो बढ़ता जा रहा है, एक सौ दस रुपये हो गया। तो उसके बाद आपने एक सौ दस रुपये के ऊपर आपकी आर ओ आएगी, फिर वो पैसा कुछ बढ़ के फिर उसके ऊपर दस परसेंट की आर ओ आएगी। तो बेसिकली अगर पैसा हमारा हर साल दस परसेंट की कंपाउंडिंग एवरेज, कंपाउंडिंग मतलब सौ के ऊपर दस रुपये आए, एक सौ दस हो गया, एक सौ दस के ऊपर फिर दस रुपये आए तो एक सौ बीस हो गया, एक सौ बीस के ऊपर फिर मान लीजिए बीस रुपये आपने कमाए, एक सौ चालीस हो गया। तो बेसिकली जिस रेट से, जिस कंपाउंडिंग से ये पैसा बढ़ रहा है, इसको हम कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ रेट कहते हैं। हर साल किस दर से हमारा पैसा ग्रो कर रहा है, which is very very powerful guys. Compounding is actually very interesting, it actually makes you wealthy. What is the eighth wonder of the world? According to me, compounding is the eighth wonder of the world. इसके ऊपर कुछ एक्सेल्स में आपको नेक्स्ट वीडियोस में बताएंगे कि इसको कैसे हम यूज करें, इसका बेनिफिट कैसे उठा जाए, कैसे आप लखपति, करोड़पति और अरबपति बन सकते हैं only by the help of compounding. Yes, अक्सर लोग पूछते हैं कि सर कौन कौन सी ऐसी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज है जहां हम पैसा लगा सकते हैं, कहां का। आपने सुना होगा फिक्स डिपॉजिट्स, आपको मालूम है बैंक्स में आप करते हैं, शेयर्स या स्टॉक्स की हम बातें कर ही रहे हैं, नेशनल पेंशन स्कीम में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, पब्लिक प्रोविडेंट फंड के अंदर पैसा लगा सकते हैं, आप आरडीज खोल सकते हैं, आप बुलियंस में, मेटल्स में पैसा लगा सकते हैं, म्यूचुअल फंड्स में पैसा लगा सकते हैं। बहुत सारी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज हैं। जिस भी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज के साथ में आपका रिस्क रिवार्ड रेशो आपको समझ में आता है, आपका रिस्क एपेटाइट आपको अलाउ करता है, तो आप वहां पे आप निवेश कर सकते हैं। अगर आप कंजर्वेटिव हैं आप एफडी में जाइए, आप थोड़ा रिस्की है तो stock market में आइए।